हेलो परिंदों, क्या हाल चाल? सब बढ़िया, एकदम मज़े में। चलिए तो अब हम लोग सीखेंगे पत्र लेखन, ठीक। वैसे आप लोगों के हाई स्कूल के बच्चों के लिए पत्र लेखन नहीं है, ये इंटरमीडिएट के लिए है, ठीक है ना। हाई स्कूल से पत्र लेखन का सिलेबस इस बार हटाया है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहने वाला है कि मान लीजिए हमें कभी नहीं लिखना जीवन में, है ना। तो ये सामान्यतः सबके लिए है, ठीक है ना, पत्र लिखना। तो सबसे पहले जान लेते हैं पत्र होते कितने प्रकार के हैं, ठीक है ना। पत्र लिख है क्या, पत्र क्या है भाई, किसी के लिए, किसी को हम कुछ भी लिखते हैं जैसे, है ना, लिखा हमने किसी के लिए कुछ, तो वो पत्र है एक प्रकार से। किसी को कुछ लिख कर, है ना, देना, भेज देना, पत्र भेजते हैं ना आप लोग, तो वो पत्र। पत्र होता कितने प्रकार का है, दो प्रकार का। कौन कौन सा, औपचारिक और अनौपचारिक, ठीक है। तो हम लोगों को पढ़ना क्या है, हम लोगों को पढ़ना है अनौपचारिक, औपचारिक पत्र, ठीक। हम लोगों को क्या पढ़ना है, हम लोगों को पढ़ना है औपचारिक पत्र, है ना। औपचारिक पत्र में कौन कौन से आते हैं, औपचारिक पत्र हम लोगों को पढ़ना है, ठीक। कौन सा पढ़ना है, औपचारिक पत्र। तो ठीक, अनौपचारिक पत्र ये सब इसमें अब प्रार्थना पत्र आ जाता है आपका, और अनौपचारिक पत्र में शादी का जो कार्ड होता है सब ये पत्र आते हैं, ठीक है ना। तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जानना है, हमें क्या जानना है, हमारे सिलेबस में क्या है वो हमसे मतलब है, ठीक है ना। तो इधर उधर नहीं, सीधे सिलेबस पे बात करते हैं। तो कैसे लिखेंगे, सबसे पहले क्या लिखेंगे, सेवा में। क्या लिखेंगे, सेवा में। फिर आप लिख, किसको लिख रहे हैं, प्रधानाचार्य को लिख रहे हैं। हाँ, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आपके प्रिंसिपल सर जो हैं वो अगर मैम हैं तो क्या लिखेंगे, महोदया, और अगर सर हैं तो महोदय, है ना। ये आपको दोनों नहीं लिखना, मैंने आप लिख लगा के इसलिए बताया है। मान लीजिए अगर आपके जो प्रिंसिपल हैं मेल हैं तो महोदय, और फीमेल है तो महोदया, ठीक। फिर इसके बाद विद्यालय का नाम आपके हो गया, फिर आप कहाँ है विद्यालय, पता और जिला, मैं तो ऐसे डाल दिया राजकीय इंटर कॉलेज प्रयागराज, ठीक। फिर इसके बाद विषय, देखिए मैंने यहाँ लाल पेन से लिख दिया इसलिए आपको नहीं, आपको केवल नीले और काले पेन का यूज करना है, ठीक है ना। फिर विषय, और हो सके तो नीले स्केच का आप इस्तेमाल कीजिए, ठीक ना, ज़्यादा बेहतर लगता है देखने में। विषय, विषय में क्या, शुल्क माफी के लिए प्रार्थना पत्र, ये विषय हो गया आपका। और जिस विषय पर आप लिख रहे हैं, फिलहाल हम किस विषय पे बात कर रहे हैं, शुल्क माफी के लिए, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे, शुल्क माफी के लिए प्रार्थना पत्र। फिर इसके बाद क्या, महोदय और महोदय। देखिए ये जो आपका सीरीज है, क्रम है ना, एकदम एक सीध में लिखने का, ये नहीं गड़बड़ होना चाहिए, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे, महोदय और अथवा महोदया। वही बताया ना कि अगर मेल है तो महोदय और फीमेल है तो महोदया, है ना।
फिर लिखेंगे उसी के जस्ट नीचे से क्या, सविनय निवेदन है कि क्या मैं आपके विद्यालय विद्यालय की दसवीं कक्षा का छात्र हूँ, है ना। दसवीं का, आप जिस कक्षा के छात्र हैं वो कक्षा आप लिख सकते हैं, ठीक, वो आपके लिए। फिर इसके बाद ये जो हमने डैश डैश लिखा है, यहाँ पे लिखना क्या है, आपको यहाँ पे अपनी समस्या लिखना है। जैसे फीस माफ़ करवानी है आपको, तो आप फीस क्या समस्या है, है ना, तो अपनी समस्या आप कुछ भी लिख सकते हैं। देखिए एक बात ध्यान दीजिए, आप लोग अपने से सोचना और अपनी बातों को दूसरों के सामने व्यक्त करना, ये चीज़ सीखिए, जीवन में ये बहुत ज़रूरी है, है ना। तो क्या लिखेंगे यहाँ, अब देखिए मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपकी क्या समस्या है वो आप लिख सकते हैं कि मेरे पिताजी किसानी करते हैं या कोई दुकान चलाते हैं ना, जिसके कारण जित जितना अर्जन होना चाहिए वो नहीं हो पाता है, इसलिए फीस जमा करने में दिक्कत है, है ना। या तो लिख सकते हैं पिताजी किराने की दुकान चलाते हैं, परिवार बड़ा होने के कारण समय से फीस नहीं जमा कर पाते हैं, इसलिए फिर आपसे नीचे और एक लाइन लिखिए, एक वो लिख गई, एक लाइन और लिखिए कि मैं आपकी कक्षा में, नौवीं कक्षा में आपके विद्यालय में, या जिस कक्षा में पढ़ रहे हैं उसके एक कक्षा पीछे की कक्षा में आपके विद्यालय में इस कक्षा का छात्र था और मैंने उसमें प्रथम स्थान हासिल किया वार्षिक परीक्षा में, खेल कूद में भी मैंने, है ना, आगे हूँ, खेल कूद में मैं अग्रसर हूँ, इसलिए, है ना। फिर लिखेंगे अतः आपसे प्रार्थना है कि मेरी फीस माफ़ करने की कृपा करें ताकि मैं भविष्य में क्या अपनी पढ़ाई जारी रख सकूं, आपकी इस कृपा के लिए मैं आपका आभारी रहूंगा, ठीक। फिर उसके नीचे क्या लिखेंगे, धन्यवाद। और धन्यवाद के बाद क्या, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आप अपना नाम देखिए, जब आप पूर्ण रूप से अगर परीक्षा में लिख रहे हैं तो वहां नाम लिखने की आवश्यकता नहीं है, वहां क्या लिखेंगे, अ ब स, ठीक है, क्या लिखेंगे, अ ब स, और आपकी कक्षा दसम आ, है ना, अगर इंटर में है तो द्वादश अ ब, मतलब कक्षा और वर्ग, समझते हैं ना, क्लास और सेक्शन। इसके बाद अनुक्रमांक डाल दीजिए अपना, है ना, और फिर उसके नीचे दिनांक। इतना पत्र में लिखना होता है, ठीक है ना। बहुत बेसिक सा फंडा है, इसको आप समझ लीजिए, इसमें समझना कुछ नहीं है, केवल आप इतना लिखना है आपको, इतना अगर कर लिए जितना बताया, क्योंकि आप यहाँ अपने विचार प्रकट, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज अपने विचार रखना सीखिए, ठीक है ना।
तो इतना पत्र में आपको आपका दो नंबर का पत्र पूछता है, ठीक है ना। तो चलिए ठीक है फिर, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए, वो लोग भी पढ़ें। और वीडियो की प्लेलिस्ट आपकी बायो की हो गई है ना, बायो की, सोशल की और हिंदी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिसका भी छूटा हुआ है वो वहाँ से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और अब आप लोग की एग्ज़ाम की डेट भी आ गई है, है ना, तो इसलिए बेहतर तरीके से लग जाइए पढ़ाई में, ठीक है ना। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।